हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सब सारे अच्छे होंगे। और आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूँगी अपना डेली yoga routine. जैसा कि आप जानते हैं कि yoga हमारे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है, उसका हमारे जीवन पर काफ़ी गहरा असर पड़ता है। अगर हम yoga अपनी लाइफ में अपनाते हैं तो हमारी लाइफ काफ़ी हैप्पी हो जाती है और हम लोग काफ़ी अच्छा फील महसूस करते हैं। साथ ही साथ जो yoga से हम काफ़ी बीमारियों से बच सकते हैं अगर हम yoga को अपनी डेली रूटीन में अपनाते हैं। तो बिना देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों, सुबह के छः बजे मेरा हो जाता है yoga routine स्टार्ट। सबसे पहले मैं जो है अपने टेरेस गार्डन पर आकर पाँच मिनट के लिए तेज़ वॉक करती जो है वो वार्म अप हो जाता है। उसके बाद कुछ yoga और आसन और प्राणायाम करती हूँ मैं। मैं कोशिश करती हूँ कि रोज़ अपने yoga के लिए आधा या पौना घंटा रोज़ निकाल सकूँ और वो मैं निकालती भी हूँ, चाहे मेरा कितना ही बिजी शेड्यूल हो, बट मैं अपना yoga कभी भी स्किप नहीं करती हूँ और उसको मैं ज़रूर करती हूँ। और जैसे कि अब आप जानते हैं कि हॉलीडेज़ पड़ रही हैं तो आपके पास भी एक मतलब गोल्डन चांस है कि आप भी अगर सोच रहे हैं कि yoga करना है तो आप भी yoga स्टार्ट कर सकते हैं। और यहाँ मैं अपना कपालभाति कर रही हूँ, जो मैं पंद्रह मिनट से लेके आधा घंटा तक करती हूँ। तो ये काफ़ी फ़ायदेमंद जो है एक्सरसाइज़ है। और अगर आप biggner हैं तो उसके लिए आपने जो हल्की फुल्की एक्सरसाइज़ करनी है और उसके लिए आपने टाइम को भी ज़रूर ध्यान रखना है। जैसे आपने स्टार्टिंग में ही ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करनी है, थोड़ा-थोड़ा आपने टाइम बढ़ाना है हर एक्सरसाइज़ का। यही एक जो इसका रूटीन होता है एक्सरसाइज़ का, वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। क्योंकि अभी कभी हम पहली बार में ही ज़्यादा एक्सरसाइज कर लेते हैं तो वो कहीं ना कहीं हमारे पेन होने लगता है या नुकसान हो जाता है उससे। तो उस चीज़ को आप ध्यान रखें। और अगर आपने yoga करना है तो उसके लिए आप ढीले ढाले कपड़े पहनकर अपने जो टेरेस पर कर सकते हैं या कहीं भी आपके जहाँ पर आपने ग्रीन एरिया अपना क्रिएट किया हुआ है वहाँ आप एक्सरसाइज अपनी कर सकते हैं। यहाँ पर मैं अनुलोम विलोम कर रही हूँ, ये भी काफ़ी यूज़फुल एक्सरसाइज है। यहाँ मैं ओम का उच्चारण कर रही हूँ, ये भी मैं डेली अपनी एक्सरसाइज में ज़रूर शामिल करती हूँ, क्योंकि इससे हम कहीं ना कहीं meditation अच्छे से कर पाते हैं। अगर आप भी meditation करने की सोच रहे हैं या करते हैं तो काफ़ी हद तक हम meditation कर पाते हैं और इससे काफ़ी हम लोगों को रिलैक्स मिलता है।
और जब भी आप एक्सरसाइज करें तो बिल्कुल कूल रहें, रिलैक्स रहें, तभी आप एक्सरसाइज करें, क्योंकि एक्सरसाइज करने के लिए हमारा शांत होना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर मैं कर रही हूँ बटरफ्लाई, ये भी काफ़ी हल्की एक्सरसाइज है और कोई भी इसको कर सकता है। और ये काफ़ी मतलब ये भी बहुत ही यूज़फुल एक्सरसाइज है, तो आप इसको भी कर सकते हैं। इस एक्सरसाइज को भी मैं 10-15 मिनट तक करती हूँ और ये हमारी हैबिट बन जाती है। जब हम एक्सरसाइज वगैरह शुरू कर देते हैं तो हम लोग काफ़ी मतलब उसका टाइमिंग बढ़ा पाते हैं। बस ये हमारी जो प्रैक्टिस है उस पर डिपेंड करता है। फिर जब हम अपना एक्सरसाइज करते रहते हैं तो हमें टाइम का पता भी नहीं लगता है कि हमने कितना मतलब मिनट कर चुके हैं हम या कितना हमने और करना है। जो भी एक्सरसाइज मैं यहाँ पर आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो काफ़ी ही यूज़फुल एक्सरसाइज हैं और और भी एक्सरसाइज काफ़ी सारी हैं जो मैं अपनी रूटीन में करती हूँ, बट टाइमिंग जो है ज़्यादा हो जाती है अगर मैं सारा ही पूरा अपना वीडियो yoga का शूट करती, तो इसलिए मैंने कुछ जो एक्सरसाइज हैं उन्हीं के साथ ये वीडियो बनाई है। और आई होप आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगी। ये मेरी yoga की फ़र्स्ट वीडियो है और आगे मैं आपके लिए ऐसी ही मतलब एक सेपरेट वीडियो बनाकर लेकर आऊँगी। लाइक जैसे आपको वैली फैट है तो आप मतलब कौन सी एक्सरसाइज करें, इस तरह के लिए मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी। या और भी कोई प्रॉब्लम है, अगर आपको माइग्रेन है या कुछ भी है, क्योंकि माइग्रेन से मैं भी काफ़ी मतलब सालों तक परेशान रही थी, बट मेरे को अब काफ़ी आराम है, वो केवल yoga की वजह से ही इतना मेरे को फ़र्क पड़ा है। तो वो सभी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी और आपको काफ़ी फ़ायदा भी होगा। बट आपको इसके लिए मतलब इसके लिए आपको डेडिकेट होना पड़ेगा yoga के लिए, क्योंकि बिना डेडिकेशन के बिना कुछ काम संभव नहीं है, तो इतना तो आप कर ही सकते हैं। और यहाँ पर जो ये एक्सरसाइज कर रही हूँ मैं, ये सूक्ष्म व्यायाम है, जिसे हमारे जो जॉइंट्स होते हैं उनको हमें कैसे हेल्दी रखना है उसके लिए ये छोटी मोटी एक्सरसाइज हैं, तो ये भी बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती हैं हमारे लिए और ये इनको भी मैंने अपनी एक्सरसाइज में शामिल किया हुआ है।
अगर आप भी फिट रहना चाहते हैं तो आपको अपनी जो लाइफ में है yoga को ज़रूर फॉलो करना चाहिए, को अपनी लाइफ का हिस्सा बनाना चाहिए।
yoga को।
अगर आपको मॉर्निंग में टाइम नहीं मिल पाता है yoga का तो आप इवनिंग में भी कर सकते हैं, बट आपने जब खाना खाया हो उसके चार पाँच घंटे बाद आप yoga कर सकते हैं। तो दोस्तों, अपने yoga routine से कुछ yoga आपके लिए मैंने इस वीडियो में शेयर किए हैं और आगे आपके साथ मैं और भी yoga की वीडियो लेकर आई हूँ। यहाँ पर हमारा, यहाँ पर मैं कर रही हूँ शवासन, जिसमें हम लोग ने आराम से रिलैक्स बिल्कुल होकर लेट जाना है कुछ मिनटों तक, जिससे हमारी बॉडी पूरी रिलैक्स हो जाए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और मेरे चैनल पर ऐसे ही बने रहें, अपना प्यार और सपोर्ट देते रहें। मैं आपके लिए ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आती रहूँगी। तो बस आज की वीडियो में इतना ही। Thank you, bye bye.